हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? मजे में होंगे। जिस चीज का आपको बड़े बेसब्री से इंतजार था वो घड़ी आ गई है, आ गई है तो आ गई है हमारा पत्र लेखन और सारांश लेखन। ये दोनों चीज में ऑप्शन आता है आप सभी को, इन दोनों में से कोई भी एक टॉपिक अटेम्प्ट करना होता है आपको, और वो आता है सिक्स मार्क्स के लिए। तो दोनों में से कोई भी टॉपिक अटेम्प्ट करो, मिल जाएंगे आपको बड़े ही इजीली। कितने मार्क्स? सिक्स मार्क्स मिल जाएंगे। सो दोनों चीजें बहुत ज्यादा इजी है, दोनों को मैं बहुत ज्यादा अच्छी तरह से एक्सप्लेन करने वाली हूँ। So welcome to JR Tutorials and this is Priya Mishra, जो कि आज आपको एक्सप्लेन करने वाली है पत्र लेखन। ओके चलो सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम पत्र लेखन के बारे में अच्छी तरह से स्टडी करेंगे। औपचारिक, अनौपचारिक किसके बारे में, किस तरह से आता है, उसका फॉर्मेट क्या आता है, क्वेश्चन क्या आता है, ये सारी चीजें आज हम फोड़ के रख देंगे। ओके चलो सो स्टार्ट करते हैं। पहला लेक्चर, सिक्स लेक्चर है ये हमारे मराठी सीरीज का। अगर आप लोगों ने इसके पहले के सारे लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो प्लीज अपने पैर पे कुल्हाड़ी मत मारो, जल्दी से भाग के जाओ और फटाफट से सारे लेक्चर वन से लेके सिक्स तक के सारे लेक्चर्स को अच्छी तरह से चाट जाओ, क्योंकि उसके बाद आप लोगों का क्या होगा, मराठी में out of out of out of की बरसात होने लगेगी। ओके चलो सो स्टार्ट करते हैं पत्र लेखन। पत्र लेखन के टू टाइप्स होते हैं। ओके मैं मराठी में ज्यादा नहीं बोलूंगी क्योंकि सारे बच्चे मराठी नहीं होते हैं, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको मराठी बिल्कुल नहीं समझती, तो इस कारण से हम हिंदी में बात करेंगे, अच्छी तरह से हिंदी में समझेंगे कि क्या होता है, किस तरह से हमें क्या लिखना चाहिए। ओके सो पत्र लेखन के टू टाइप्स होते हैं, औपचारिक, अनौपचारिक। ठीक है, फॉर्मल, इनफॉर्मल। इंग्लिश में आप सभी ने अच्छी तरह से स्टडी किया हुआ है इस चीज के बारे में। ओके चलो सो हम अनौपचारिक पत्र किसके लिए लिखते हैं और औपचारिक पत्र किसके लिए लिखते हैं, सबसे पहले उस चीज को जान लेते हैं, ताकि एग्जाम में जब क्वेश्चन आए तो हमें तुरंत से समझ जाए कि कौन सा फॉर्मल है और कौन सा इनफॉर्मल है और इन दोनों में से कौन सा इजी है और हमें कौन सा अटेम्प्ट करना है। ओके चलो सो यहाँ पे है औपचारिक पत्र। औपचारिक पत्र मतलब क्या होता है, फॉर्मल लेटर होता है। ठीक है, सो हम जिन भी पर्सन को फॉर्मली लिखते हैं, जैसे कि किसी ऑफिस के बारे में लिखेंगे, ठीक है, किसी ऑफिस के बड़े कर्मचारी के बारे में या फिर किसी शॉप शॉप के मालिक के बारे में, समझ जाओ आप कि आपके फैमिली के अलावा आप जिन भी लोगों को लिखते हो, जिन भी लोगों को ऑफिशियल लेटर लिखते हो, उसे हम क्या बोलते हैं, फॉर्मल लेटर बोलते हैं। ओके सो सबसे पहले हम किसके बारे में लिख लेते हैं, फॉर्मल लेटर। कलर जरा सा अच्छा सा चेंज कर लेती हूं मैं। मुख्य अध्यापक, मुख्य अध्यापकांना लिहितात आम्ही काय, फॉर्मल लेटर, फॉर्मल लेटर लिहितात मतलब कि औपचारिक पत्र आम्ही लिहितो। आमचा प्रधान अध्यापक मतलब कि हमारे प्रिंसिपल को लिखते हैं हम। उसी के साथ साथ हमारे व्यवस्थापक को, जो भी आपके आ, आपने किसी शॉप से कोई चीज मंगवाई है, ठीक है, कोई भी चीज मंगवाई हो, कोई बुक मंगवाई है, कुछ भी चीजें मंगवाई है आपने किसी दुकान से और आपको जल्द से जल्द चाहिए वो चीज, सो इस चीज के बारे में आप उन्हें लिख सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपके बिजली का प्रॉब्लम हो, पानी का प्रॉब्लम हो, ये सारी चीजें रिलेटेड प्रॉब्लम हो, तो आप आराम से उनसे उनके बारे में लिख सकते हैं। सो जिनके बारे में हम लिखते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, व्यवस्थापक बोलते हैं, ठीक है। वो उस चीज के व्यवस्थापक है, सो इसीलिए हम उन्हें व्यवस्थापक ऐसा कह के लेटर राइटिंग, लेटर राइटिंग लिखते हैं। ओके, उसके बाद किसके बारे में है, अधिकारी, मतलब किसी भी अधिकारी के बारे में, जैसे कोई पुलिस ऑफिसर है, ठीक है, किसी बिजली विभाग का बड़ा बड़ा अधिकारी है, तो उसके बारे में हम लिखेंगे। तो इस चीज तब आपको क्या करना है, अधिकारी इस चीज का इस्तेमाल करना है। ओके, उसके बाद किसी कंपनी के बारे में लिखेंगे या किसी कंपनी के एम्प्लॉय के बारे में लिखेंगे, ऑफिस के किसी भी इंसान के बारे में लिखेंगे, किसी भी व्यक्ति के बारे में लिखेंगे ऑफिस के अंदर के। ओके, सो हम उनके बारे में किस तरह से लिख सकते हैं और उनके ही उनके ही बारे में जब हम लिखते हैं तो हम वो लेटर कौन सा होता है, फॉर्मल लेटर होता है, ठीक है, वो औपचारिक पत्र होता है। ओके, सो इस तरह का कोई भी क्वेश्चन आ जाए कि आप किसी ऑफिस के इंसान को लिख रहे हो या किसी भी बड़े अधिकारी को लिख रहे हो, किसी व्यवस्थापक को लिख रहे हो, प्रिंसिपल को लिख रहे हो, सो इस तरह का कोई भी लेटर आएगा तो आपको तुरंत समझना है कि ये फॉर्मल लेटर है। इनफॉर्मल लेटर होता है हमारे भाई बहन, मम्मी पापा, फ्रेंड्स, इन सभी के लिए हम जब भी लिखते हैं उन्हें आ, किसी चीज का अभिनंदन करने के लिए या उन्हें किसी चीज का धन्यवाद करने के लिए। ओके, तो वहां पे क्या बन जाता है, इनफॉर्मल लेटर। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं, फॉर्मेट जानेंगे और फॉर्मेट से रिलेटेड मैं आप लोगों को क्वेश्चन दूंगी। क्वेश्चंस आपको आ, मतलब मैं रीड करके बताऊंगी, साथ ही साथ हम समझेंगे कि उस फॉर्मेट में हमें उस क्वेश्चन को कैसे अटैच करना है। ओके, चलो सो स्टार्ट करते हैं। इंटरेस्ट के साथ बैठो क्योंकि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। छह मार्क्स जरूरी है कि नहीं, जरूर से कॉमेंट करना। ओके, चलो सो देख लेते हैं पहले फॉर्मेट। फॉर्मेट क्या है हमारे फॉर्मल लेटर का फॉर्मेट क्या है, मतलब कि औपचारिक पत्राचा फॉर्मेट काय असतात हे आम्हाला आता बघायचं आहे। समजलं का? <laughs> चल सबसे पहले हम क्या करेंगे, डेट लिखेंगे। डेट मतलब दिनांक लिखेंगे। ओके, सो दिनांक आपको सबसे ऊपर लिखना है, दिनांक को स्किप नहीं करना है। अगर आप लोगों को दिनांक दिया हुआ है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं दिया हुआ है तो दिनांक आपको खुद से लिखना है। ओके, दिनांक को लिखना बिल्कुल भी मत भूलना। सबसे ऊपर लिखोगे आप दिनांक, दिनांक के जस्ट नीचे आप क्या लिखोगे, प्रति। क्या लिखोगे, प्रति। अब जब भी हम फॉर्मल लेटर लिखते हैं तो हम किसी भी बड़े आदमी को लिख रहे हैं, ठीक है, हमारे से बड़े आदमी को लिख रहे हैं तो हम उनके प्रति लिख रहे हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, समझ के रखो, हमने बड़े आदमी को लिखा मतलब कि क्या करना है, हमें प्रति जरूर से ऐड कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे तुरंत ही उसके जस्ट नीचे में प्रति, और प्रति के तुरंत बाद क्या करना है, कॉमा, ठीक है। प्रति के जस्ट बाजू में हमें करना है कॉमा। कॉमा अगर नहीं किया तो मार्क्स जाएंगे, पता है कितने, हाफ। कितने मार्क्स जाएंगे पता है, हाफ। हाफ मतलब एक मार्क्स समझो चले गए आपके। ओके, सो बिल्कुल भी इस चीज को स्किप नहीं करना है। कॉमा लिखोगे, देन आपको क्या करना है, माननीय, ठीक है, माननीय लगाना है और माननीय के साथ में आपको क्या करना है, नाम अटैच करना है। माननीय महोदय, मतलब माननीय प्रधान अध्यापक, माननीय अधिकारी, माननीय बिजली विभाग अधिकारी, ठीक है।
इस तरह से, या फिर माननीय किसी भी दुकान के आदमी को लिख रहे हो आप, माननीय व्यवस्थापक लिख सकते हो वहां पे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, माननीय लगाना है, उसके जस्ट बाजू में आपको क्या करना है, उस इंसान को जिनको भी आप लिख रहे हो, ठीक है, जिनको भी आप लिख रहे हो उनका नाम जरूर से लिख देना। मतलब नाम मतलब क्या, आप प्रधान अध्यापक को लिख रहे हो तो प्रधान अध्यापक का नाम नहीं लिखना है, माननीय प्रधान अध्यापक, बस यहीं पे खत्म, ठीक है। उसके जस्ट नीचे यहाँ पे आपको क्या करना है, आपला ज्यांना आम्ही काय करतो, ज्यांना आम्ही लिहितो, ठीक है, जिसको हम लिख रहे हैं, लिख रहे हैं, उसका हमें क्या करना है, यहाँ पे नाम जरूर से लिख देना है, ठीक है। लिहितो आहे, लिहिले आहे त्यांचे नाव, ठीक है, त्यांचे नाव आम्हाला लिहायचं आहे इकडे। ओके, सो माननीय लगा के आप कर सकते हो, साथ ही साथ आप माननीय का शॉर्ट फॉर्म कर सकते हो ऐसे इस तरह से, मा डॉट ऐसे करके यहाँ पे आप प्रधान अध्यापक ऐसे करके लिख सकते हो, ठीक है। बट आप माननीय लिखोगे तो भी कुछ जाता नहीं है हमारा, ओके। और सबसे मेन चीज, आपको एक ही लाइन में लिखना है, जो भी आप लिख रहे हो ऊपर से नीचे तक आपका एकदम स्ट्रेट एक लाइन में आना चाहिए, कुछ भी इधर उधर आपने दिनांक यहाँ पे लिख दिया, प्रति यहाँ लिख दोगे, माननीय यहाँ लिख दोगे, इसे यहाँ लिख दोगे, सो पूरा कचरा बन जाएगा और इसी के साथ आपको मिलेंगे पूरे के पूरे जीरो मार्क्स, ओके। चलो सो आगे देखते हैं आगे का फॉर्मेट क्या है। माननीय लिख लिया, माननीय के आगे प्रधान अध्यापक, अगर आपने उनको लिख रहे हो तो ठीक है, अधिकारी को लिख रहे हो तो अधिकारी, व्यवस्थापक लिख रहे हो तो व्यवस्थापक, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, उसके नीचे उसी इंसान का क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए। क्या होना चाहिए, उसी इंसान का पता होना चाहिए, ओके। अपना एड्रेस मत लिख देना। अगर आप लोगों को एड्रेस लेटर में दिया हुआ है कि आपको जैसे आप कोई तो भी सैपलिंग मंगवा रहे हो, ठीक है, मतलब पेड़ के पौधे मंगवा रहे हो आप, तो वो पौधा मंगवाने के लिए आप कोई तो भी शॉप के मालिक के आ, मालिक को लेटर लिख रहे हो, तो वो शॉप के मालिक का क्या रहेगा, एड्रेस दिया हुआ रहेगा आप लोगों को, मेंशन रहेगा वहां पे कि रामजी नगर सोलापुर डिस्ट्रिक्ट, रामजी नगर सोलापुर डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। वहां के आप किसी भी व्यवस्थापक को आ, जैसे कोई दुकान का नाम ले लेते हैं रैंडम, कौन सा तो दुकान का नाम ले लें, रामू किराना स्टोर, <laughs> नहीं, नहीं रामू किराना स्टोर नहीं, आ, रामू सैपलिंग सेंटर, ठीक है, ये एक नाम है। ये कौन सी जगह पे है, नासिक जिले में है। उसी के बाद हमें उसके बाजू में कुछ एड्रेस दिया रहेगा उसका, तो हमें क्या करना है, उस जगह के जो, जो भी उस दुकान का नाम दिया हुआ है उसके बाजू में वो मतलब आपको क्या करना है कि मतलब वो पूरा सेंटेंस आप लोगों को कंप्लीटली दिया रहेगा कि वहां का पूरा एड्रेस दिया रहेगा। तो आपको क्या करना है, आप जब भी शॉप, किसी भी शॉप के आदमी को या किसी भी बुक से आप मांग रहे हो, ठीक है, कोई भी मांगनी पत्र कर रहे हो, कोई भी चीज कर रहे हो, तो आप वहां पे आपको क्या आना चाहिए, व्यवस्थापक आना चाहिए, ठीक है। तो माननीय के बाजू में आप क्या लिखोगे, व्यवस्थापक लिखोगे। उसके जस्ट नीचे जो भी आपका वन सेंटेंस में एड्रेस दिया हुआ है, आपको बढ़िया तरीके से एड्रेस लिखना है। अब एड्रेस किस तरह से लिखना है वो भी मैं बता देती हूँ, तो भी जरा अच्छी तरह से देख लेते हैं कि एड्रेस किस तरह से लिखना है। कोई भी बच्चा इधर उधर ध्यान नहीं देगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करेगा, क्योंकि आपको क्या करना है, एड्रेस को तीन भागों में डिवाइड करना है। सबसे पहले आप क्या करोगे, जो मेन जगह दिया हुआ है या फिर रूम नंबर या दुकान का शॉप का नंबर, समझ के चलो कि फाइव वन फाइव, ठीक है। ये आपका जो भी जिस जगह पे है ये शॉप का नंबर है, ठीक है, शॉप का ये नंबर है। उसके बाद ये शॉप का कुछ भी ना, नाम लिख देते हैं, रामनगर, ठीक है, one five five one five Ramnagar. आप कौन सा भी जगह का नाम लिख लो, मैं बोईसर में रहती हूँ, मैं यहाँ पे बोईसर लिख लेती हूँ, ठीक है, बोईसर। और यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, उसके नीचे यहाँ पे भी एक कॉमा, यहाँ पे भी एक कॉमा, और यहाँ पे आप क्या लिखोगे, पिन कोड। पिन कोड क्या लिखोगे आप, पिन कोड, ठीक है। बट आपको पिन कोड यहाँ पे मेंशन नहीं करना, मैं आप लोगों को बताने के लिए लिख रही हूँ कि यहाँ पे आपको क्या करना है, पिन कोड यहाँ पे जरूर से मेंशन करना है। जैसे कि हम यहाँ पे ले लेते हैं four zero one five zero one, ठीक है, एट नंबर का आपको पिन कोड जरूर से मेंशन कर देना है पता के नीचे। अब तीन तरह तीन लाइन में आपका क्या हो गया, एड्रेस आपका डिफाइन हो गया, ठीक है। सो इस तरह से आपको क्या करना है, कोई भी एड्रेस लिखना है। मैंने यहाँ बोईसर लिखा है, आप नासिक लिख लो, आप पुणे लिख लो, थाने लिख लो, जो आपको मन करे, या फिर उसमें अगर मेंशन रहेगा तो आप प्रॉपर वही एड्रेस लिखोगे, ठीक है। अगर बोला रहेगा कि ये शॉप कहाँ पे है, नासिक में है, ठीक है, तो आप यहाँ पे नासिक लिखोगे, ठीक है। इस तरह से आपको क्या करना है, एड्रेस लिखना है। एड्रेस यहाँ पे खत्म हो गया, पिन कोड यहाँ पे खत्म हो गया, यहाँ पे एक डॉट दे के क्या कर दोगे, यहाँ पे फिनिश कर दोगे। उसके नीचे क्या आ जाना चाहिए आपका, उसके नीचे एक लाइन छोड़ दो। बढ़िया तरीके से साफ लिखने के लिए आपको क्या करना है, एक लाइन का गैप रख देना है। यहाँ पे आपने छोड़ा एक लाइन, एक सेकेंड, हाँ चलो अच्छा सा कलर ले लेते हैं जिससे हमें पता तो चले। अब यहाँ पे हम छोड़ेंगे एक लाइन, पता के नीचे एक लाइन छोड़ दो, उसके नीचे विषय लिखो, विषय के नीचे अगेन एक लाइन नीचे छोड़ोगे और फिर महोदय लिखोगे, ठीक है। सो इससे क्या होता है, साफ साफ क्लियर क्लियर दिखता है आपको, ओके। चलो पता लिख लिया, पता के नीचे हमने कॉमा कर, पता कंप्लीट हो गया, वहां पे हमारा पिन कोड कंप्लीट हो गया। उसके नीचे हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, विषय लिखेंगे, सब्जेक्ट। अब सब्जेक्ट आपका एकदम शॉर्ट में होना चाहिए, ठीक है। आपको जो भी टॉपिक दिया रहेगा उस टॉपिक से रिलेटेड आप बढ़िया से सब्जेक्ट क्रिएट करो, ऐसा लगे कि हाँ ये सब्जेक्ट पढ़ के समझ आ जाए कि हाँ इस टॉपिक पे ये पत्र लेखन लिखा गया है। सब्जेक्ट को बिल्कुल भी बड़े आ, बड़े लाइन में नहीं लिखना है आपको, एक से दो लाइन में अगर आपने सब्जेक्ट लिखा तो वहीं पे आपका पूरा इंप्रेशन खराब हो जाता है, ठीक है। सो सब्जेक्ट का मिलने वाला मार्क्स आपका कट हो जाएगा, ठीक है। सब्जेक्ट को हाफ मार्क्स मिलता है फॉर्मल लेटर में, सो आपका वो हाफ मार्क्स पूरी तरह से कट हो जाएगा अगर आपने दो लाइन में तीन लाइन में सब्जेक्ट ही लिख दिया तो उस तरह से आपको नहीं लिखना है। अब जैसे कि आपको अगर दिया रहेगा आ, कोई तो भी आ, पौधे की मांग है, ठीक है। सो आपको किसी दुकान से, किसी व्यवस्थापक से आपको क्या चाहिए, पौधे चाहिए, तो ऊपर तो आपने व्यवस्थापक लिख लिया, उसका एड्रेस लिख लिया, उसके नीचे आप क्या करोगे, पौधची मागणी पत्र, ठीक है, मांगणी, ठीक है, मतलब आप मांग रहे हो उसके, ठीक है, मांगणी बाबत, पौधची मांगणी बाबत, ओके, मतलब आप पौधे की क्या कर रहे हो, मांगणी कर रहे हो, मांग रहे हो। सो इस चीज से रिलेटेड आपने क्या किया, मांगणी बाबत, बाबत इस चीज का मतलब आप मेंशन करो वहां पे, ओके। Then आपको क्या करना है, डॉट देके खत्म करना है। वहां पे आपका सब्जेक्ट खत्म हो गया, इतने से लाइन में ही आपका सब्जेक्ट क्या होना चाहिए, खत्म होना चाहिए, बस इतने से लाइन में आपका सब्जेक्ट क्या होना चाहिए, खत्म हो जाना चाहिए, ओके। Then आपको क्या करना है, then आपको एक लाइन का, एक लाइन का गैप छोड़ देना है, एक लाइन गैप छोड़ दोगे, उसके नीचे आप लिखोगे महोदय। अगर वो लड़का है तो महोदय, अगर वो फीमेल है तो क्या लिखोगे, महोदया, ठीक है, महोदया। अगर वो फीमेल है तो महोदया लिखोगे आप। Then उसके बाजू में जैसे ही अगर आपने महोदय या फिर महोदय महोदया लिखा तो उसके तुरंत बाद आपको क्या करना है, एक कॉमा करना है, ठीक है, एक कॉमा जरूर से कर देना। यहाँ पे ये कॉमा बहुत ज्यादा जरूरी चीज है, ठीक है, कॉमा क्या है, बहुत ज्यादा जरूरी है, तो इसीलिए कॉमा को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, भूलना नहीं है। इसीलिए मैंने जिस जिस जगह पे कॉमा चाहिए वो जरूर से डाल के दिखाया हुआ है, ताकि आपका आधा मार्क्स भी ना जा पाए, ओके। चलो महोदय या महोदया लिख दिया, उसके जस्ट नीचे से अपने लेटर राइटिंग की बढ़िया तरीके से शुरुआत कर दो। अब अब आप जब भी आप फॉर्मल लेटर लिखोगे उसमें आपको कम से कम दो पैराग्राफ जरूर से क्रिएट करना है। दो से अगर आपको बढ़िया तरीके से मराठी लिखना आता है, राइटिंग मिस्टेक नहीं होता है, तो आप क्या करोगे, दो से तीन पैराग्राफ भी आप अच्छी तरह से लिख सकते हो, ठीक है। पहले पैराग्राफ में आप क्या लिखोगे वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपने, आपको बिजली की समस्या है, ठीक है, या फिर आपको किसी भी पौधे की मांग करनी है, ठीक है। सो आपने आ, जैसे अगर आपको बिजली की समस्या है तो बिजली की समस्या पे आप क्या लिखोगे, जब भी आपको सब्जेक्ट रहेगा, ठीक है, तो सब्जेक्ट ऊपर में आपको क्या करना है, अधिकारी लिखना है, माननीय अधिकारी, ठीक है, या फिर माननीय बिजली विभाग, मतलब वीज विभाग, ठीक है, बिजली को वीज बोला जाता है, ओके, मराठी में, सो वीज विभाग आप लिख सकते हो। उसके बाद उसके नीचे आप क्या करोगे, उसका एड्रेस लिख दोगे, साथ ही साथ उसके नीचे सब्जेक्ट अगर आ गया तो सब्जेक्ट में आप क्या करोगे, सब्जेक्ट में आपको लिखना रहेगा वाढील मतलब बढ़ी हुई बिजली की समस्या, ठीक है, सो वाढ वाढलेली वीजची समस्या, ठीक है, वाढलेली वीजची समस्या, इस तरह से आपको सब्जेक्ट लिख सकते हो। उसके नीचे आप लिख दोगे, पहले आप इलेबरेट करो कि आपका बिजली का बिल क्या हो रहा है, दिन पर दिन बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ आ रहा है, ठीक है, सो ये आपकी क्या है, बहुत बड़ी समस्या है, ठीक है। सो इस तरह से आप क्या करोगे, फर्स्ट पैराग्राफ में आप इस चीज को मेंशन करोगे। उसके जस्ट नीचे आप क्या करोगे, उस टॉपिक को बढ़िया तरीके से इलेबरेट करोगे, ठीक है, मतलब उस टॉपिक को एक्सप्लेन करोगे कि आपको उस चीज में क्या-क्या समस्या हो रही है और हमें क्या करना है, और आप मतलब हमें कौन-कौन सी समस्या हो रही है, मेरे बच्चों को पढ़ने में दिक्कत हो रही है, टेंथ के एग्जाम्स चल रहे हैं, सो इसीलिए हमें क्या हो रहा है, मतलब मुझे क्या हो रहा है, हमारे घर में बहुत ज्यादा परेशानी हो रही है, हमारे काम रुक जा रहे हैं, ठीक है। उसके नीचे आप क्या करोगे, थर्ड पैराग्राफ में आप लिख दोगे कि मेरी ये विनंती है आपसे कि आप जल्द से जल्द इस समस्या को सुलझाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। बस इतना ही नीचे आपको लिखना है और उसके नीचे आप क्या करोगे, धन्यवाद लिख दोगे। उसके नीचे आप क्या लिखोगे, धन्यवाद लिखोगे। उसके बाद आप लिखोगे आपला विश्वासु, ठीक है, क्या लिखोगे, आपला विश्वासु, ठीक है। विश्वासु लिखने के बाद उसके नीचे आप अपना नाम लिखोगे। किसका नाम लिखोगे, अपना नाम लिखोगे। पत्र लेखकाचे पूर्ण नाम, मतलब जो पत्र लिख रहा है उसका पूरा नाम आना चाहिए, ठीक है। उसके जस्ट नीचे आपला विश्वासु, उसके कॉमा करोगे आपला विश्वासु के बाजू में, उस मतलब बाजू में उसके नीचे आप क्या करोगे, अपना नाम लिखोगे अच्छी तरह से। अपना नाम लिख दिया, अपना एड्रेस लिख दो, ठीक है, अपना एड्रेस लिख दो। इसी फॉर्मेट का इस्तेमाल करो अपना एड्रेस लिखने के लिए भी। अगर आपने ऊपर में नासिक लिखा हुआ है जिला, तो आप अपना एड्रेस लिखोगे तो भी आपको नीचे में नासिक जिला ही लिखना है, ठीक है। अहमदाबाद लिख रहे हो, अहमदाबाद लिखो नीचे में। आ, कोई भी जगह का आप आ, आ, ये अहमदनगर लिख रहे हो, कोई भी जगह लिख रहे हो, मुंबई लिख रहे हो तो नीचे भी मुंबई लिख दो। यहाँ बोईसर के जगह आपने मुंबई कर दिया, ठीक है। अब नीचे भी आपको क्या करना पड़ेगा, मुंबई करना पड़ेगा, ओके। सो आपको क्या करना है, इस चीज को ध्यान रखना। छोटी छोटी चीजें अगर ध्यान रखोगे, अब बिजली की समस्या है तो आप अपने एरिया वालों को ही बोलोगे ना, आप अपने स्टेट वालों, अपने कंट्री, अपने जगह के लोगों को ही बोलोगे ना, आप दूसरे जगह पे दूसरे के दूसरे स्टेट के लोगों को तो नहीं बोलोगे आप, ठीक है। आप मुंबई में हो तो मुंबई की ही मुंबई के ही बिजली विभाग में आप कंप्लेन करोगे ना, मुंबई के जगह बिहार के बिजली विभाग में कंप्लेन करोगे क्या? <laughs> नहीं करोगे ना। तो क्या करना है आपको, ऊपर मुंबई मेंशन किया, नीचे भी मुंबई मेंशन करो, ठीक है। छोटी छोटी बातें बता रही हूँ, मिस्टेक मुझे बिल्कुल नहीं चाहिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। छह मार्क्स है आपके, आपको मार्क्स डिस्ट्रीब्यूट किस तरह से होता है, आपका ऊपर का पार्ट, आपका ऊपर का पार्ट बराबर रहा, नीचे का पार्ट बराबर रहा, तीन मार्क्स इजीली मिल जाएगा हर एक बच्चे को, समझे, बिना किसी तकलीफ के। ऊपर का नीचे का सही लिख के आ जाओ, तीन मार्क्स मिल जाएगा। नीचे का जो बीच का जो बॉडी है आपका, बॉडी आपने बढ़िया तरीके से लिख दिया, दो से ढाई मार्क्स आपको वहां मिल जाएगा। साढ़े पांच मार्क्स आपका पूरी तरह से फिक्स है। पूरा छह का छह मार्क्स बहुत ही मुश्किल होता है, बहुत ही रेयर केस में देते हैं एग्जामिनर्स, नहीं तो नहीं मिलता है, बट साढ़े पांच मार्क्स कम नहीं होता है, छह के बराबर ही होता है, ओके। चलो, सो आपला विश्वास हो, उसके नीचे अपना नाम, मतलब कि जो लिख रहा है पत्र उसका नाम आ जाना चाहिए। अगर मेंशन है उसमें तो मेंशन वाला नाम लिखो, मेंशन नहीं है तो अपना नाम लिखो। अपना नाम लिखना जरूरी नहीं होता, मतलब खुद का रियल नेम नहीं लिखना है वहां पे, बोर्ड में अलाउ नहीं होता खुद का रियल नाम लिखना, तो आप अ ब क लिख सकते हो, ठीक है। इस तरह से लिखने के बाद नीचे में आपको क्या करना है, अपना एड्रेस लिखना है। इसी फॉर्मेट के हिसाब से एड्रेस और पिन नंबर जरूर से लिख देना। एड्रेस कॉमा करके उसके नीचे अपना स्टेट, अपना जो भी जगह का नाम है, मुंबई, दिल्ली, पंजाब, गुजरात जो भी है वो लिख दो। उसके नीचे क्या करो, पिन नंबर लिख दो। पिन नंबर लिखने के बाद डॉट खत्म हो जाएगा आपका। उसके नीचे आपका ईमेल लिखना सबसे ज्यादा जरूरी है। ईमेल को आपको हाफ मार्क्स है, हाफ से एक मार्क्स हो सकता है, ठीक है। सो इसीलिए क्या करना है, ईमेल जरूर से मेंशन करना है। न्यू फॉर्मेट के हिसाब से ईमेल आना सबसे ज्यादा जरूरी चीज है। सो इस फॉर्मेट को फॉलो करके आप पूरे के पूरे छह मार्क्स गेन कर सकते हो अगर आपने इस फॉर्मेट को बढ़िया तरीके से, सही तरीके से फॉलो किया तो। ओके, सो इस तरह से आप कर सकते हो जितने भी आपके फॉर्मल लेटर्स आ सकते हैं, ठीक है। अब एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, समझ के चलो आपको कोई मांगनी करनी है, मतलब आपको किसी भी पौधे की मांग, मांग करनी है, ठीक है। अभी अभी मैंने बिजली के बारे में बताया किस तरह से लिख सकते हो, ठीक है। उसी तरह से पौधे की मांगनी करनी है तो ऊपर माननीय के, माननीय के बाजू में क्या लिखोगे, व्यवस्थापक लिखोगे, ठीक है। अगर आपको किसी भी बुक की मांगनी करनी है, किसी भी किताब की मांगनी करनी है तो ऊपर में माननीय के बाजू में क्या लिखोगे, माननीय व्यवस्थापक। उस जगह का आप पता लिख दोगे, जो भी वो शॉप का नंबर है, शॉप का नाम है, उसके नीचे शॉप का नाम लिखने के नीचे क्या लिखोगे, शॉप का जो एड्रेस है, उसके बाद शॉप कौन से जिले में है, ठीक है, वो लिख दोगे। उसके नीचे उसका पिन नंबर लिख दोगे। पिन नंबर लिखने के बाद उसके नीचे आप अपना सब्जेक्ट लिखोगे कि आपको क्या चाहिए, पुस्तक ची मांगनी बाबत, ठीक है, पुस्तकच्या मागणी पत्र। इस तरह से आपको क्या करना है, सब्जेक्ट लिख देना है, पुस्तकांचे मागणी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपने एड्रेस लिख, सॉरी, यहाँ पे आपने सब्जेक्ट लिख दिया, आपका सब्जेक्ट लिखने के नीचे महोदया, ठीक है, महोदय या महोदया लिख दो, कॉमा कर दो। उसके जस्ट नीचे आप क्या करोगे, आप इलेबरेट करोगे आपको बुक किस लिए चाहिए, ठीक है, आपको बुक कब तक, मतलब किस लिए चाहिए वो पहले लिखोगे पैराग्राफ में। उसके नीचे आप बुक को क्या करोगे, इलेबरेट करोगे कि आपको कौन कौन से बुक्स चाहिए, ठीक है। आपको जो भी बुक्स चाहिए आप कुछ दो चार बुक के ना नाम रैंडम याद कर लो या फिर और उसके राइटर्स के नेम लिख दो, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, एक तरफ अपने बुक के नाम लिख सकते हो, एक तरफ आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे आप अपने आपको कितना कितना बुक चाहिए, कौन से बुक कितना कितना चाहिए वो लिख सकते हो, ठीक है। कोई भी रैंडम बुक का नाम बना दो अपने मन से, चलेगा। वो एग्जामिनर आप पे दया खा के आपको एक से डेढ़ मार्क्स जरूर से दे देगा, बट अगर लिखा होगा अच्छी तरह से तो ठीक है। यहाँ पे नाम लिख दिया, यहाँ पे आपको कितने क्वांटिटी में चाहिए वो लिख दो। उसके नीचे आप लास्ट में लिख सकते हो कि मेरी आपसे विनंती है कि आप क्या करो, मुझे जल्द से जल्द, अ, तुमच्याशी विनंती आहे, तुम्ही, अ, माझ, अ, माझ्या, अ, नीड मतलब मेरी ज़रूरत के हिसाब से आप क्या कर सकते हो, मुझे जल्दी से जल्दी बुक भिजवा सकते हो, ठीक है। सो ये आपको नीचे में लिखना है। उसके नीचे आपला विश्वासू, ठीक है, आपला विश्वासू लिख के अपना नाम लिख दो, अपना एड्रेस लिख दो, अपना पिन नंबर लिख दो, ओके। यहाँ पे आप अलग-अलग स्टेट भी लिख सकते हो, ठीक है, यहाँ पे आप अलग स्टेट भी लिख सकते हो, बट ज्यादा से ज्यादा ट्राई करो, ओके, कि अपना ही एक ही स्टेट लिखो। नीचे में आप ईमेल डालो, अगर ईमेल वहां पे सही से दिया रहेगा तो कोई भी बात नहीं, अगर ईमेल नहीं दिया हुआ है आपको ईमेल खुद से क्रिएट करना है। मैं यहाँ पे एक ईमेल आईडी लिख के दे रही हूँ, सभी बच्चे उसी ईमेल आईडी का क्या करेंगे, इस्तेमाल करेंगे जो भी पेपर आए, ठीक है, चाहे वो फॉर्मल आए या चाहे वो इनफॉर्मल आए। क्या करोगे आप ईमेल के जगह पे, ठीक है, ईमेल यहाँ पे आपको जो मैं ईमेल लिख के दिख रही हूँ वही ईमेल आपको क्या करना है, लिखना है वहां पे, A B C at the rate G.
mail dot com, ठीक है। इसी ईमेल आईडी का सभी बच्चों को क्या करना है, इस्तेमाल करना है। इसके अलावा आप ईमेल आईडी बिना फालतू के कुछ मत करना, इसी ईमेल आईडी का इस्तेमाल करो, एक मार्क्स मिल जाएँगे, गलती बिल्कुल मत करो, ईमेल आईडी छोड़ के बिल्कुल मत आओ। ओके, चलो यहाँ पे हमारा फॉर्मल कंप्लीट हो रहा है, इनफॉर्मल की तरफ बढ़ते हैं। इनफॉर्मल भी बहुत ज्यादा ईजी है, देखो इतना ज्यादा टाइम फॉर्मल की तरफ लग गया, ठीक है। अब इनफॉर्मल के लिए तरफ बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि हमें क्या करना है, सेम फॉर्मेट है, थोड़ा सा चेंजेस है। सो हम इसी तरह से फटाफट से देख लेते हैं कि कौन सा हमें क्या करना है, किस तरह से फॉर्मेट को आ, क्लियरली देखना है कि हमें किस तरह से लेटर आ सकता है। ओके, अनौपचारिक मतलब कि इनफॉर्मल होता है, अनौपचारिक का मतलब इनफॉर्मल मतलब मम्मी पापा भाई बहन दोस्त सहेला सहेली दोस्ता दोस्ती, जिनको भी लिखना है उनको हम क्या लिखेंगे, अनौपचारिक पत्र लिखेंगे। ओके, आपको आए कि आपका दोस्त परीक्षा में प्रथम आया, ठीक है, आपका दोस्त परीक्षा में प्रथम आया है, तुमचा मित्रचा प्रथम रँक आलेला आहे परीक्षेमध्ये या फिर स्टेट मध्ये, ठीक है, पूरे स्टेट में आपके दोस्त का निबंध प्रतियोगिता में पहला रैंक आया है, तो आपको क्या करना है, उसे अभिनंदन करना है, ठीक है। सो अभिनंदन पत्र, ज्यादा से ज्यादा अभिनंदन पत्र आता है या फिर धन्यवाद पत्र आता है, ठीक है। या फिर आपको आ, ये पिकनिक जा रहा है, पिकनिक से जा, पिकनिक जाने के लिए आपको क्या करना है, पापा से परमिशन और साथ ही साथ मनी चाहिए, ठीक है। सो इस चीज से रिलेटेड आ सकता है। तो सबसे पहले क्या करोगे, दिनांक लिखोगे, दिनांक कंपलसरी, दिनांक आप अपने मन से क्रिएट करोगे। दिनांक किस तरह से लिखोगे, चार मार्च, ठीक है। दिनांक किस तरह से लिखोगे, ध्यान से देखो, चार मार्च कौन सा साल चल रहा है, 2024, तो यहाँ पे क्या लिखोगे, 2024। इस तरह से आपको क्या करना है, दिनांक कंप्लीट करना है। ओके, सो यहाँ क्लियरली अच्छी तरह से लिखा हुआ है चार मार्च 2024। ओके, चार की जगह तीन कर दो, पांच कर दो, ठीक है, बट मार्च ही लिखो, ठीक है। मार्च लिखना इजी है, कोई भी बच्चा गलती नहीं करेगा, नहीं तो बहुत सारा ऐसा होता है ना, बड़े बड़े अच्छे लिखने वाले बच्चे भी कभी कभी बहुत ज्यादा गलती कर देते हैं और उस छोटी सी गलती के कारण क्या होता है, आपके मार्क्स चले जाएंगे। ओके, सो यहाँ पे क्या करो, इस तरह से आप दिनांक लिख दो। दिनांक के नीचे क्या करोगे, पता लिखोगे। पता किसका लिखोगे, पढ़ लो यहाँ पे, पता किसका लिखोगे, ज्याला पत्र लिहिले आहे त्यांचा ऍड्रेस, ज्याला पत्र लिहायचा आहे तुम्हाला त्यांचा ऍड्रेस काय करायचा आहे, इकडे लिहायचा आहे, समजलं। यहाँ पे आप क्या करोगे, जिनको भी आप पत्र लिख रहे हो, आपके मम्मी को लिख रहे हो, आपके पापा को लिख रहे हो, आपके भाई को, आपके दोस्त को लिख रहे हो अभिनंदन करने के लिए, तो उसका क्या करो, यहाँ पे उसका एड्रेस लिखो, ठीक है। नाम नहीं लिखना है, नाम बिल्कुल नहीं लिखना है ऊपर में। सबसे पहले दिनांक के जस्ट नीचे क्या करोगे, उस इंसान का एड्रेस लिख दो, स्टेट लिख दो, एड्रेस इसी फॉर्मेट को फॉलो करके यहाँ पे मैंने एड्रेस का वही नहीं लिखा, चलो यहाँ पे एक और बार मैं एड्रेस लिख के दिखा देती हूँ आप लोगों को। क्या करोगे, सबसे पहले रूम नंबर लिख दो, ठीक है, रूम नंबर नंबर लिख देते हैं 201 या 420, ठीक है। रूम नंबर लिख दिया रामनगर, रामनगर, ठीक है। उसके नीचे क्या करोगे, रामनगर के बाजू में कॉमा, ठीक है, बढ़िया तरीके से कॉमा लगा दो। यहाँ पे आप क्या लिखोगे, नागपुर या नासिक या मुंबई। चलो मुंबई लिख लेती हूं मैं, मुंबई, ठीक है। मुंबई के नीचे क्या करोगे, यहाँ पे कॉमा करके जो भी आपका पिन नंबर है 401 501 डॉट। यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो गया एड्रेस, यहाँ पे हमने एड्रेस कंप्लीट कर लिया। एड्रेस कंप्लीट होने के जस्ट नीचे क्या करोगे, प्रिय लिखोगे। क्या करोगे, पिन लिखने के मतलब एड्रेस के नीचे पिन लिख लिया, ये एड्रेस में ही इंक्लूड हो जाता है पार्ट, ठीक है। सो इस तरह से एड्रेस पिन लिखने के जस्ट एक लाइन छोड़ के, ठीक है, उसके एक लाइन छोड़ के आप क्या करोगे, लिखोगे प्रिय, ठीक है। प्रिय लिख के, प्रिय आई, मतलब कि अगर आपने मम्मी को लिखा तो क्या लिखोगे, प्रिय आई। पापा को लिख रहे हो प्रिय बाबा, आ, दोस्त को लिख रहे हो प्रिय मित्र, ठीक है। नाम नहीं लिखना है उसके नीचे आपके उसके बाजू में, ठीक है, प्रिय मित्र। अगर दोस्त को लिख रहे हो तो प्रिय मित्र, अगर भाई को लिख रहे हो प्रिय भाई, ठीक है, प्रिय भाऊ या भाई, इस तरह से आप क्या कर सकते हो, लिख सकते हो। या प्रिय दादा, ठीक है, दादा मतलब भाई होता है मराठी में, सो प्रिय दादा लिख सकते हो, प्रिय पापा लिख सकते हो, या पिताजी लिख सकते हो, ठीक है, बाबा लिख सकते हो। सो इस तरह से आप क्या करो, प्रिय के बाजू में लिखो, ज्याला लिहिते त्याचा नाव, समझला, यहाँ पे ऐसे करके लिख दो, ओके। उसके नीचे क्या लिखोगे आप, खूब खूब आशीर्वाद। क्या, खूब खूब आशीर्वाद, ओके। यहाँ पे लिख देना कि जिसका भी, जिसको भी आप लिख रहे हो उसका आराम से वहां पे लिख देना, ठीक है। Then उसके नीचे क्या करोगे, अगर वो आपसे छोटा इंसान है या फिर आ, अगर आपने भाई को लिखा है, ठीक है, आपसे छोटा है, उसने अगर स्टेट लेवल पे जीता है, प्रथम आया है, ठीक है, कोई कंपटीशन में जीता हुआ है या फिर क्लास में फर्स्ट आया, तो खूब खूब आशीर्वाद, मतलब अगर आपसे छोटा है तो भाई को, आ, ये बड़े भाई को या फिर अगर पापा को या फिर दोस्त को लिख रहे हो तो आशीर्वाद नहीं, खूब खूब अभिनंदन, काय, खूब खूब अभिनंदन, ठीक है। अब आशीर्वाद की जगह अभिनंदन इंक्लूड कर देना, ठीक है, अगर आपने डायरेक्ट अपने दोस्त को लिखा हुआ है तो, ओके। और अगर पापा और मम्मी को लिख रहे, पापा या फिर मम्मी को लिख रहे हो तो खूब खूब प्यार, ठीक है, इस तरह से आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे लिख सकते हो। डॉट लिखना मत भूलना, ठीक है। उसके नीचे क्या करोगे, अपने लेटर राइटिंग की शुरुआत करोगे। इसके नीचे एक लाइन छोड़ना नहीं है, इसके जस्ट नीचे आपको क्या करना है, शुरुआत करनी है। उसके नीचे आप क्या लिखोगे, सबसे पहले आप उसके, आ, उसको क्या करोगे, आ, अभिनंदन करोगे, ठीक है। उसको आ, बोलोगे कि आ, मतलब तूने जीता हुआ है तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, इस चीज़ की खबर सुन के मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई, तुझे बहुत ज़्यादा शुभकामनाएं है कि तू बहुत अच्छी तरह से काम कर रहा है, इसी तरह से तू आगे बढ़ता रहे, ठीक है। उसके नीचे आप करोगे अपनी उसके फैमिली के बारे में पूछ लोगे, ठीक है। अगर अपने दोस्त के बारे में, दोस्त को लिख रहे हो तो उसकी पूरी फैमिली के बारे में पूछ लोगे। अगर आप हॉस्टल में रहने वाले इंसान हो और अपने छोटे भाई को आप विश कर रहे हो या फिर अपने पापा या मम्मी को लिख रहे हो तो उनके बारे में सब कुछ पूछ लेना कि तुम, आप कैसे हो, आपने आ, सभी चीज़ें अच्छे तरह से घर में चल रही है कि नहीं चल रही है, ये सारी चीज़ें आप क्या कर सकते हो, बीच के पैराग्राफ में लिख सकते हो। उसके नीचे लास्ट के पैराग्राफ में आपको क्या लिखना है, आप अपने बारे में बता देना कि मैं सही हूँ, मैं अच्छी तरह से हूँ यहाँ पे, पर आप भी क्या करो, अच्छी तरह से रहो और आपको बहुत ज्यादा शुभकामनाएं और उसके नीचे मेरा बहुत सारा प्यार, ठीक है। माझा प्यार तुमचा बरोबर आहे, माझा मतलब मेरा प्यार आपके आपके साथ है, आपके पास है, ठीक है। इस तरह से आपको क्या करना है, लास्ट वाले पैराग्राफ में कंप्लीट कर देना है। नीचे में आप क्या लिखोगे, तुमचा लाडका, तुमचा लाडका, अगर आपके दोस्त को लिख रहे हो तो तुमचा लाडका मित्र, अपने लिए लिख रहे हो, ठीक है, तुमचा लाडका मित्र अपने लिए बोल रहे हो आप, ठीक है। अगर आपने भाई को लिख रहे हो, ठीक है, सो तुमचा लाडका भाऊ, ठीक है, तुमचा लाडका मित्र या फिर तुमचा लाडका बेटा या तुमचा लाडकी बेटी, ठीक है, अगर लड़की है तो तुमसी लाडकी बेटी, ठीक है। इस तरह से आप नीचे में लिख सकते हो। Then उसके नीचे क्या लिखोगे, तुमसा लाडकी बेटी लिख लिया या फिर तुमसा लाडका बेटा या तुमसा लाडका मित्र लिख लिया। उसके नीचे क्या करोगे, अपना नाम लिखोगे, ठीक है। आपका नाम, मेरा नाम प्रिया मिश्रा है तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगी, प्रिया, ठीक है। अगर आपका नाम जो भी है, अशोक, विजय, रामू, श्यामू, नामू, आर्यन, जो भी नाम है, ठीक है, जो भी नाम है, आप यहाँ पे क्या करोगे, नाम लिख लोगे, ठीक है। अपना नाम लिख लेना, अपना अपना, ओके, किसी और का मत लिखना, अपना नाम यहाँ पे लिख लोगे। अब अपना नाम मतलब रैंडम कोई भी नाम, ठीक है, जो राइटर लिख रहा है, राइटर जो भी जो लिख रहा है पेपर, उसका नाम वहां पे अगर मेंशन रहेगा तो वही नाम का इस्तेमाल करो, ठीक है। अगर वहां पे नाम मेंशन नहीं है तो आप अपना नाम लिखो, ओके। यहाँ पे आपने नाम लिख लिया, उसके जस्ट नीचे आप अपना एड्रेस लिखोगे। अगर लेटर में मेंशन है अपना एड्रेस, हमारे जगह का एड्रेस, तो आप वहां का एड्रेस लिखो, नहीं तो आप क्या करो कि खुद से एड्रेस क्रिएट कर लो। जैसे मैंने यहाँ पे क्रिएट करके दिया है, सेम एड्रेस आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, लिख सकते हो। लिख एड्रेस लिखने के जस्ट नीचे आपको क्या करना है, एड्रेस लिखने के जस्ट नीचे आपको ईमेल आईडी लिखनी है। जो ईमेल आईडी मैंने अभी अभी बताया था आप लोगों को, क्या बताया था, A B C at the rate Gmail, Gmail dot com. सभी बच्चे क्या करेंगे, इसी ईमेल आईडी का इस्तेमाल करेंगे यहाँ पे लास्ट में लिखने के लिए, ओके। सो इस तरह से क्या हो रहा है, आपका औपचारिक साथ ही साथ अनौपचारिक पत्र यहाँ पे खत्म हो रहा है। अभिनंदन आए या फिर प्र, आ, अभिनंदन करने के लिए आए या धन्यवाद करने के लिए आए या फिर किसी भी चीज की शुभकामनाएं करने के लिए आए, आप इस तरह के फॉर्मेट का इस्तेमाल करके लेटर लिख सकते हो बढ़िया तरीके से, ओके। चलो, सो इस तरह के फॉर्मेट को फॉलो करोगे तो छह मार्क्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ एक और ऑप्शन है छह मार्क्स पाने का, जो कि है सारांश लेखन। सारांश लेखन किस तरह से लिखते हैं उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं फटाफट से। तो सारांश लेखन भी हमें आता है कितने मार्क्स के लिए, छह मार्क्स के लिए आता है, क्योंकि पत्र लेखन और सारांश लेखन में ऑप्शन है। अगर आपको पत्र लेखन इजी लग रहा है, अच्छा लग रहा है तो पत्र लेखन लिखो। अब मैंने इतने इतना एफर्ट लिया है, इतने अच्छे से फॉर्मेट बनाया है, इतना कष्ट किया है, तो प्लीज दया करके प्लीज ये छह मार्क्स हर एक बच्चा लेके आना, नहीं तो मेरा गला इतना दर्द हो रहा है आपको पढ़ा के और फिर वो कुछ फायदेमंद ही नहीं रहेगा तो मुझे भी बुरा लगेगा ना, ठीक है। सो क्या करना है, पत्र लेखन बढ़िया तरीके से फॉर्मेट को फॉलो करके अगर आ रहा है तो फॉर्मेट को फॉलो करके पत्र लेखन लिख लो, ओके। सारांश लेखन अगर मन करे तो सारांश लेखन लिखो, क्योंकि सारांश लेखन ना छोटा लिखोगे आप तो चलो आपको मार्क्स मिल सकता है। अगर आप लोग ऐसे बच्चे हो जिन्हें बहुत कम लिखना आता है और उन्हें नहीं जमेगा, फॉर्मेट नहीं याद रहेगा, कुछ नहीं समझता, तो वो सारांश लेखन ही प्रेफर करो, क्योंकि सारांश लेखन में हमें कम लिखना पड़ता है। सारांश लेखन क्या होता है सबसे पहले उसके बारे में जानते हैं, ठीक है। आपको कोई भी बड़ा पैराग्राफ दिया रहेगा, ठीक है, अभी जैसे आप लोगों को होता है ना कोई बहुत सारी, जैसे आपने कोई मूवी देखी, ठीक है, कोई मूवी देखी आपने, अब वो मूवी को आपको किसी फ्रेंड को बताना है, तो क्या आप उस पूरे मूवी को लाइन बाय लाइन पूरी तरह से बताओगे? नहीं बताओगे, ठीक है, नहीं बताओगे ना पूरा का पूरा एक टू ए टू जेड आपको जो भी चीजें दिखी, ऐसे हुआ वैसे हुआ, ये सारी चीजें पूरी नहीं बता पाओगे। आप क्या करोगे, शॉर्ट में बताओगे, ठीक है, शॉर्ट में बताओगे कि ऐसा ऐसा हुआ, फिर उसकी मतलब मम्मी मर गई थी, फिर उसने ऐसे ऐसे चीजें की, फिर उसने ऐसा हुआ वैसा बन गया, फिर वो अंबानी बन गया, उसको टक्कर दे रहा था, इस तरह से ये चीजें कर रहा था, ठीक है। तो आप क्या करोगे, कोई भी बड़ी स्टोरी को शॉर्ट में बता रहे हो, वही क्या होता है, सारांश लेखन होता है। कोई भी बड़ा सा पैराग्राफ आपको दिया है, अब उस पूरे पैराग्राफ को रीड करना है, बढ़िया तरीके से रीड करके समझना है और उसको क्या करना है, वन बाय थ्री पार्ट में उसको कन्वर्ट कर देना है। मतलब कि आपको इतना बड़ा चैप मतलब पैराग्राफ दिया है, सो उस पैराग्राफ को आपको क्या करना है, इतने छोटे पार्ट में एक्सप्लेन करना है, जिससे इतने छोटे पार्ट को ही पढ़ने से इंसान को इतना बड़े पार्ट के बारे में समझ में आ जाए। समझे? मैंने बहुत अच्छी तरह से समझाने की कोशिश की है, नाटक मत करना, समझ लो, ओके। चलो, सो, क्या करना है आपको, बड़े से पैराग्राफ को समझाना है आपको छोटे छोटे पैराग्राफ बना के, ठीक है। So one by three part में आपको कन्वर्ट करना है, साथ ही साथ वो आपको छह मार्क्स के लिए आता है। सबसे पहले आपको क्या करना है, नाम लिखना है, ठीक है। सबसे पहले आपको सबसे ऊपर में उसका एक तो भी नाम क्रिएट करना है। ये नाम क्रिएट करने का आपको पता है एक मार्क्स मिल जाता है आपको, ठीक है। वन बाय थ्री पार्ट में लिखोगे टू मार्क्स मिल जाएगा यहाँ पे, ओके। सो क्या करना है, इसी फॉर्मेट को फॉलो करना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, उसे एकदम छोटे में लिखना है। सो लिखने से पहले सबसे पहले आप डालोगे एक नाम, ठीक है। नाम उस पैराग्राफ को पढ़ के आपको समझ में आ जाना चाहिए कि इसका क्या इंप्रेसिव नाम मैं रख सकता हूँ, ठीक है। इसका एक अच्छा सा नाम रख लो, जैसे किसी भी चैप्टर का नाम होता है ना, उसी तरह से आपको क्या करना है, उस सारांश का भी नाम लिखना है, ओके। नाम लिख लोगे, छोटे में इंप्रेसिव नाम लिखना है। नाम लिख लिया आपने, वहां पे आपको एक मार्क्स फिक्स मिल जाएगा, ओके। उसके नीचे आपको क्या करना है, जो भी मेन मेन मुद्दे हैं, जो भी उस पैराग्राफ को पढ़ने से आपको लगे कि ये सारी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं, तो उन इंपॉर्टेंट चीजों को अगर आप इंक्लूड करोगे तो आपको कितने मार्क्स मिलेंगे, दो मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। सारी इंपॉर्टेंट चीजों को इंक्लूड करनी है, सारे इंपॉर्टेंट शब्दों को इंक्लूड करना है, जो कि आपको कितने मार्क्स दे देगा, आपको पूरे छह मार्क्स दे देगा। ये सातवां मत जोड़ो, ठीक है, इसका इसका मिला के ही है वो, एक एक मार्क्स ही समझ लो, ठीक है।
यहाँ पे एक मार्क्स मतलब कि आपने वन बाय थ्री पार्ट में लिखा तो मतलब आपको कितने मार्क्स मिल जाएँगे, एक मार्क्स मिल जाएँगे, साथ ही साथ अच्छा नाम रहा तो, ठीक है। सो इन दोनों को मिला के आपको दो मार्क्स मिल जाएँगे। साथ ही साथ आपने उसके इंपॉर्टेंट चीजों को एक्सप्लेन किया शॉर्ट में, इंपॉर्टेंट चीजों को शॉर्ट में आ, मतलब अपने शॉर्ट में लिखा, उसमें कोई इंपॉर्टेंट नाम है, किसी इंसान का नाम है, किसी इंपॉर्टेंट जगह का नाम है, तो उसे मेंशन करना कंपलसरी होता है, उसे मेंशन जरूर से करना, ठीक है। कोई बड़े इंसान का नाम है या फिर कोई बड़े जगह का नाम है, उसे उस पे उसे क्या करो आप उसमें इंक्लूड कर दो, ठीक है, सारांश में। साथ ही साथ आपको क्या करना है, इंपॉर्टेंट शब्दों को भी उसमें डालना है। अगर कोई किसी इंसान ने ये ये शब्द बोला है, ठीक है, ये शब्द उस इंसान ने बोला हुआ है, डबल कोट में रहेगा या सिंगल कोट में रहेगा, तो उसको मेंशन जरूर से करना है, ठीक है, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट लाइन है तो उसे आना जरूरी होता है, ठीक है। अब कोई मूवी देख रहे हो, उसका मेन सीन यही है कि उसकी मम्मी मर जाती है और फिर वो बन जाता है अंबानी, ठीक है। अब ये मेन चीज वही है, तो आप अगर उस चीज को ही नहीं बताओगे तो क्या स्टोरी को बोलने का, स्टोरी को समझने में कुछ मजा आएगा क्या? नहीं आएगा, ठीक है। मेन ट्विस्ट ही नहीं है उसमें तो। ओके, सो क्या करना है आपको, उसमें मेन चीज को जरूर से इंक्लूड करना है। देन आपको क्या करना है, उसे इंपॉर्टेंट शब्दों को भी इंक्लूड करके फिर उसे खत्म कर देना है। बहुत ही छोटे, मतलब छोटे लाइन में आपको लिखना है, कम लाइन में लिखना है, जैसे कि चार से पांच लाइन, चार से पांच लाइन इनफ हो गया, चार लाइन बस हो गया, चार से पांच लाइन में आपको खत्म कर देना है, ठीक है। सो फोर टू फाइव लाइन, यहाँ पे मैं मेंशन कर देती हूँ आपको फोर टू फाइव लाइन, बस बस इतना ही लिखना है, ओके। इस तरह से आपको इन फॉर्मेट्स को फॉलो करके फटाक से स्क्रीनशॉट ले लो कि आपको किस तरह से मार्क्स मिलता है, ओके। यहाँ पे है आपका ये एक मार्क्स मिलता है आपको, यहाँ पे इन दोनों को मिला के, इन दोनों को मिला के आपको पूरे मिल जाएँगे दो मार्क्स, ठीक है। सो इस तरह से आपको क्या करना है, इन्हीं फॉर्मेट को इस्तेमाल करके आपको बढ़िया तरीके से लिखना है सारांश लेखन। अगर आप लोगों को आ, लिखने में, क्या लिखने में, अगर आप लोगों को पत्र लेखन लिखने में प्रॉब्लम होती है तो आप क्या कर सकते हो, इसका फटाक से स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो कि क्या है इसका फॉर्मेट क्या है और इस फॉर्मेट को हम फॉलो किस तरह से कर सकते हैं। साथ ही साथ अभी भी कोई डाउट है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो मेरे इंस्टा पे, मैं यहाँ पे आईडी लिख देती हूँ, कोई भी डाउट हो तो आप मुझे यहाँ पे पूछ सकते हो, बट मेन डाउट ही पूछना, फालतू की बकवास से मत पूछना, ठीक है। चलो, सो यहाँ पे आप मुझे मैसेज कर सकते हो, कोई भी एग्जाम रिलेटेड डाउट हो, कोई भी स्टडी रिलेटेड डाउट हो तो ओके। चलो, सो आई होप सो सभी बच्चों को पत्र लेखन और सारांश लेखन ये अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। छह मार्क्स हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया। इसके आगे के लेक्चर में और दो लेक्चर हम लेने वाले हैं जिसमें हम बढ़िया तरीके से देखेंगे कि और कौन कौन से राइटिंग स्किल हमें कितने कितने मार्क्स के लिए आता है और उसे हमें किस तरह से लिखना है, ठीक है। आई होप सो सभी बच्चों को बहुत अच्छी तरह से समझा होगा। और अगर जिसने भी जिसने भी वीडियो को लाइक करे बिना गए सो उनका तो पक्का दो मार्क्स एक्स्ट्रा जाएगा, समझे। तो समझ लो क्या करना है, आपको वीडियो को लाइक करना है, मुझे अच्छी तरह से बताना है कि आपको समझा कि नहीं समझा, अभी भी कोई डाउट है कि नहीं, आपको कोई और टॉपिक पे रिलेटेड वीडियो चाहिए क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, सारी चीजें मुझे कमेंट जरूर से करना है, वीडियो को लाइक जरूर से करना है। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।